Hello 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 hi दोस्तों, welcome to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो जितने भी स्टूडेंट आज ये वीडियो देख रहे हैं उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि पहले आप class वन देखें फिर आप class टू पर आएँ। अगर आपने class वन नहीं देखी है और आप डायरेक्टली class टू पर आ रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बिल्कुल भी यूजफुल नहीं होगा। बट अगर आपने class वन देखी है तो फिर आपके लिए हंड्रेड परसेंट यूजफुल होगा, ठीक है। आपको हर एक चीज छोटी से छोटी चीज समझ में आएगी, ठीक है। तो मैं ये सेकंड class उन्हीं बच्चों के लिए कर रहा हूं जो मेरी class फर्स्ट देख चुके हैं और जिनकी डिमांड है class सेकंड की, उन्हीं बच्चों के लिए। और जिन बच्चों ने class फर्स्ट देखी उन्होंने उस वीडियो को इतना प्यार दिया कि व्यूज जितने हैं उस पर जो वॉच आ रहे हैं वो बहुत अच्छा आया है, ठीक है ना। मैक्सिमम बच्चों ने उसको पूरा पूरा देखा है, यही हमारे लिए खुशी की बात है। इसका सीधा सा मतलब होता है कि उसमें जो चीज़ें हैं वो आपको बेहतर तरीके से समझ आई है, ठीक है। इसलिए मैं आपके सामने ये दूसरा वीडियो ला रहा हूँ और उन बच्चों को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले उसे आप देखें, फिर आप इस वीडियो पर आए तो आपको हर एक चीज बहुत अच्छे से क्लियर होगी और आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट इसी में से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। हाँ, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि मैं जो पढ़ा रहा हूं वही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, बट जो मैं कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं उन कॉन्सेप्ट से बाहर भी नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं सर। सबसे पहला सवाल आज का ये रहा आपका, जो आज का अपना टॉपिक है। पहले तो ये समझ लो कि आज हम क्या करने वाले हैं। पिछली class में अपन ने बेसिक बेसिक चीजें पढ़ ली थी कि अनुपात होता क्या है, ठीक है, उससे कैसे सॉल्व करना है, ठीक, ठीक है। तो अनुपात का जो बेसिक चीज थी, अगर आपने बेसिक चीजों को समझ लिया है तो फिर सर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई भी दिक्कत नहीं आनी है, क्योंकि सारा जो सॉल्यूशन है वो बेसिक से ही होता है, ठीक है। तो बेसिक में अपन ने जो जो चीजें पढ़ी है उन्हीं का यूज करके आज हम उन्हीं का यूज देखेंगे और उनसे हमारे क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे उन चीजों को हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पहला सवाल है सर आपके पास ये लिखा है तेईस सौ रुपए को ए बी व सी में इस अनुपात में आपको बांटना है। किस अनुपात में? एक बटा दो अनुपात तीन बटे चार अनुपात दो बटे तीन के अनुपात में आपको बांटना है। और पूछा गया कि ए का हिस्सा कितना होगा। तो कुछ भी नहीं है सवाल में, बस चीजों को आपको ध्यान समझना है। पहली class में आपने चीजें समझी थी और उस class में हम ये सवाल पहले सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। टोटल हमारे पास तेईस सौ रुपए है सर, टोटल जो हमारे पास है वो तेईस सौ रुपए है, क्लियर है। और तेईस सौ रुपए को आपको ए बी और सी में बांटना है, जबकि हमें ये रेशो दिया है एक बटा दो अनुपात दो बटा तीन बटा चार अनुपात क्या दिया है सर, दो बटा तीन।
ठीक है, तो हमने पहली class में अनुपात को सरल करना सीखा था और सरल करना आपको बहुत अच्छे तरीके से अब आ भी गया होगा। तो क्या करते थे सर, सरल करने का मतलब होता है कि अपॉन का ये दो, अपॉन का ये चार, अपॉन का ये तीन गायब कर दे। तो वो गायब कैसे हो सकता है? तो सर वो गायब करने का तरीका ये था कि हम दो का, चार का और तीन का एलसीएम लेते थे और तीनों का एलसीएम जो आता था वो हमारा आ गया समझो बारह। ठीक है, बारह एक ऐसा नंबर है जिसमें दो का भी पूरा भाग जाएगा, चार का भी पूरा भाग जाएगा और तीन का भी पूरा भाग जाएगा। तो ये एक ऐसा नंबर होता है जिस जो दो के पहाड़े में भी आता है, तीन के पहाड़े में भी आता है और चार के पहाड़े में भी आता है, जिसको हम एल सी एम कहते हैं। क्लियर है बात सही? अब दो से अगर हम इसको काटेंगे कितनी बार कटेगा? छह बार, और छह का गुणा एक में करेंगे तो छह एकम छह, मतलब ए को हम छह हिस्से देंगे। ठीक है, चार से अगर बारह को काटोगे तो तीन बार कटेगा, तीन का गुणा तीन में करोगे बोलो कितना आएगा सर? नौ। तीन से अगर बारह को काटोगे तो तीन चौक बारह, चार बार कटा, चार दुआ आठ। दैट मीन्स हमारे पास जो भी पैसा है उसके हमें कितने हिस्से करना है? छह, नौ और आठ। कितना हो गया सर? छह और नौ, पंद्रह, पंद्रह आठ, तेईस हिस्से करना है। और यही तेईस हिस्से जो है, यही तेईस हिस्से जो है वो कितने रुपए के बराबर है? तेईस सौ के बराबर है। तेईस का वैल्यू ही तेईस सौ है। तो हमसे क्या पूछा है? ए का हिस्सा। ए का हिस्सा कितना है सर? छह। तो छह से आप कर देंगे गुणा, तो यही आपका हो जाएगा ए का हिस्सा। कैलकुलेट करेंगे तो तेईस से ये काटेंगे सौ बार, सौ छह छह सौ, दैट मीन्स ए का जो हिस्सा होगा उसमें से वो छह सौ रुपए का होगा। क्या आपको बात समझ में आ गई? अगर आ गई है तो वीडियो को पॉज करो, आराम से नोट करो, ठीक है। चलिए, तो ए को जो पैसा मिलेगा वो 600 मिलेगा। अगर आपसे पूछता बी को कितना मिलेगा तो आप इस 6 की जगह क्या लिखते? बी का हिस्सा 9 है, तो आप यहाँ क्या लिखते? 9 लिखते। अगर आपसे पूछता सी का हिस्सा कितना है तो आप यहाँ पर कितना लिखते? 8 लिखते। अगर यहाँ पर 8 लिखते तो 800 रुपए आता, ठीक है। इसका हिस्सा हो गया 600, इसका हो गया 900 और इसका हो गया 800। यही आपका आंसर, ठीक है। अब आप सोचो सवाल को वो कैसे बदल सकता है एग्जाम वाला, ठीक है। सवाल जो आपका बदला जा सकता है वो इस तरीके से बदला जा सकता है सर कि आपसे वो पूछ ले कि बताओ, बताइए सर कि ए का हिस्सा, ए का हिस्सा बी से कितना ज्यादा है। तो देखो जरा कितना ज्यादा है सर, बी का हिस्सा 9 है, बी का हिस्सा कितना है? 9 है, ए का कितना है? 6 है। मतलब ए का जो हिस्सा है वो बी से 3 कम है, ए का हिस्सा बी से 3 कम है। कितना कम है पूछे तो यही 3 का वैल्यू अगर आपको निकालना हो तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे? 3। अगर आपको 6 निकालना है तो हमने 6 से गुणा कर दिया, अगर हमको 9 निकालना है तो हमने 9 से गुणा कर दिया, अगर हमको 8 निकालना है तो हमने 8 से गुणा कर दिया, अगर हमको इनका डिफरेंस पता करना है तो हमने डिफरेंस से मल्टीप्लाई कर दिया। तो जो भी चीज हमको पता करनी है उसका हम कर देंगे मल्टीप्लाई, जिसका वैल्यू पता है उसको हम लिखेंगे ऊपर, 23 का वैल्यू है 2300। क्लियर बात यहाँ तक? तो एक चीज हमको पता होती है और एक चीज हमें फाइंड करनी होती है, निकालनी होती है। तो यही सवाल आज के हमारे होंगे, आपको चीजें समझ आई होगी। तो ये रहा अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर सर, देखें, ठीक है।
चलो भाई जरा शुरू हो जाओ, ट्राई मार के देखो क्या आंसर आ रहा है सर, ट्राई मार के देखे जरा। हेलो, चलिए सर क्या लिखा है, अड़तालीस सौ रुपये टोटल हमारे पास है, हमारे पास है अड़तालीस सौ रुपये सर, बोलो हाँ या ना। ठीक है, अब इन्हीं अड़तालीस सौ रुपये को हमें ए बी और सी में बांटना है, ए बी और सी में, एक बट्टा दो ए बी और सी, एक बट्टा दो, दो बटा तीन और पाँच बटा छः, बोलो पाँच बटा छः छः। सबसे पहला काम सरल करना, जो कि आपको बहुत अच्छे से आता है, पिछली class में हमने यही सीखा है, इसके अलावा कुछ सीखा है ही नहीं है। दो से भाग देंगे, एलसीएम कितना आएगा सर, छः। इस छः को जब दो से भाग देंगे तो तीन बार कटेगा, तीन एकम बोलो तीन, तीन से कटेगा दो बार, दो दुआ बोलो चार, चार से कटेगा एक बार, पांच एकम पांच। क्लियर यहाँ तक बात? चलिए, तो कुल मिला के हमें बात क्या समझ में आई सर, हमें बात ये समझ में आई कि टोटल अड़तालीस सौ रुपये है, बट अगर हम यहाँ देखें टोटल, तो यहाँ टोटल कितना आ रहा है, चार तीन सात, सात और पाँच बारह, और बारह का मतलब वो कितना दे रहा है, अड़तालीस सौ। तो हमें पता चल गया, क्या पता चल गया, पता चल गया सर कि बारह का मतलब ही अड़तालीस सौ रुपया है। अब पता करना क्या है, ये देखो, कुछ पता चल गया, कुछ हमें पता करना बाकी है। पता क्या चल गया, पता चल गया कि बारह का वैल्यू अड़तालीस सौ है। पता क्या करना है, जरा देखो क्या पता करना है। कह रहा सबसे बड़े और सबसे छोटे भाग का अंतर कितना होगा। सबसे बड़ा कौन सा है सर, पांच, सबसे छोटा क्या है, तीन, अंतर कितना है दो, दो पता करना है सर, दो ही तो पता करना है। बड़ा पांच है, छोटा तीन है, दोनों का अंतर दो है। बार चौक अड़तालीस, चार सौ दुआ आठ सौ, क्या उत्तर में आठ सौ है? बिल्कुल है। तो यही आपका हो गया आंसर। क्लियर, क्लियर कट बात है सर। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, शुरू हो जाओ। ठीक है, अरे भाई ठीक से हो जा। चलिए देखिए भाई, ट्राई मार के देखो जरा एक बार क्या आंसर आ रहा है, ट्राई मारो। <coughs> हेलो, चलिए अपन शुरू करते हैं सर, है ना, करें कहानी को शुरू। तो बताओ सर, बताओ कितने रुपए हैं? अठहत्तर हजार दो सौ रुपये टोटल आपके पास पड़े हुए हैं, इन्हीं को आपको बांटना है। किसमें बांटना है? ए बी सी में। तो ए अनुपात बी अनुपात सी। तो बेटा हर बार उसको लिखने की जरूरत नहीं है, आप सोचो इनका एलसीएम कितना आएगा? बारह आएगा। दो से काटेंगे कितनी बार कटेगा? छह बार। डायरेक्टली लिख दो इस बार छह, क्योंकि हर बार पेन चला चला के कर भी क्या लोगे। ये बारह चार बार चार दो हो जाएगा आठ, और ये हो जाएगा आपका नौ। टोटल कितना हो गया? आठ आठ सोलह सत्रह और छः तेईस। तेईस हिस्सों का जो मतलब है वो है इतना। तेईस हिस्सों का मतलब कितना है? इतना। तो तेईस का मतलब हमें पता चल गया सर, ठीक है, एक बात पता चल गई और एक हमें पता करना है, थोड़ा थोड़ा पता है, थोड़ा थोड़ा पता करना है। क्या पता करना है? ए और बी का मिलकर के हिस्सा। बोलो ए बी का मिलकर के कितना है? ए बी का मिलकर के कितना है? चौदह। सी से कितना ज्यादा है? बोलो ये कितना ज्यादा है? पांच। बोलो यही तो पता करना है, पांच का गुणा कर दो, आंसर आपके सामने होगा, ठीक है। तो तेईस से काटेंगे तो बोलो तेईस तिया उनसत्तर, तीन बार कटेगा, बचा कितना सर? नौ। तेईस चौक बानवे, बोलो चौंतीस सौ, चौंतीस सौ गुणा पाँच, चौंतीस सौ गुणा सर पाँच, ठीक है, तीन हजार पंजे पंद्रह हजार, और चार पंजे बीस, दो हजार, सत्रह हजार। टोटल आपका आंसर कितना हो जाएगा सर? सत्रह हजार रुपया। दोनों का जो डिफरेंस आया वो सत्रह हजार रुपया आया, ऑप्शन बी। अगला सवाल ये रहा आपका स्क्रीन पर। अगला सवाल ये रहा सर आपके लिए फोकट का। चार बच्चों में एक बापू को कुछ पेन बांटने हैं, तो बापू के पास कितने मिनिमम पेन होने चाहिए कि बच्चा रोए नहीं, ठीक है। बच्चा रोएगा कब? जब उसको पूरा पूरा पेन नहीं मिलेगा। आप अगर पेन तोड़ के आधा दे दोगे तो वो रोएगा, ढक्कन दोगे तो भी रोएगा, रिफिल दोगे तो भी रोएगा, बट पूरा पेन दिया तो वो नहीं रोएगा। तो एक बापू के पास कितने कम से कम पेन होना चाहिए कि चारों बच्चों में पूरे पूरे पेन बांट पाए, और उन बच्चों में पेन किस अनुपात में बांटना है सर? अनुपात है एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा आठ और तीन बटे आठ। कहने का मतलब है कि सबका अगर हम एलसीएम लेंगे तो आंसर आएगा एलसीएम आठ। दो से ये कटेगा चार बार, मतलब पहले बच्चे को कम से कम चार पेन तो देना ही पड़ेगा, दूसरे बच्चे को बोलो कितने पेन देना पड़ेगा? दो, तीसरे बच्चे को आठ एकम आठ, एक एकम एक, और चौथे बच्चे को तीन। तो इसका मतलब कि बापू के पास कुल पेन कितने होने चाहिए? चार, दो, छह, एक, सात और तीन, दस। बापू के पास कम से कम दस पेन होना ही चाहिए, इससे कम एक भी हुआ तो बापू पूरा पूरा पेन नहीं बांट पाएगा।
तो बापू के पास कम से कम कितने पेन होने चाहिए? दस। हाँ बापू के पास अगर बीस पेन भी हो तो वो भी वो बांट पाएगा, पर उस केस में इसके पास आठ पेन जाएंगे, इसके पास चार जाएंगे, इसके पास दो जाएंगे, इसके पास छह जाएंगे। अगर पेन डबल हो जाएंगे तो पेन भी डबल डबल जाएंगे। पर हमसे सवाल में पूछा है कि बापू के पास कम से कम कितने पेन होना चाहिए, तो कम से कम दस तो होना ही चाहिए। इससे एक भी कम हुआ तो बापू नहीं बांट पाएगा, बरोबर। चलिए हो गया नोट। अगला सवाल देखो सर, पंद्रह, प्रश्न नंबर पंद्रह। चलो बताओ, यदि राम और श्याम की आय में अनुपात, ठीक है, बोल रहा है राम है और श्याम है, इनकी आय में अनुपात कितना है? एक अनुपात दो। एक लाइन पढ़ के लिख भी लिया करो, क्योंकि पूरा सवाल पढ़ने के चक्कर में रहोगे तो समझ में कुछ भी नहीं आना। आपने किसी लाइन को पढ़ा, उसको लिख लिया, फिर पढ़ा, फिर लिख लिया, पूरा सवाल आपका एक शॉर्ट में आपके सामने एक इमेज फॉर्म में आ जाना चाहिए, तो ही आपको आंसर जल्दी देते आएगा। राम श्याम का दे दिया श्याम मोहन, श्याम और मोहन में जो रिलेशन है उनकी सैलरी में वो कितना है? वो है तीन पांच का। सर अगर ऐसा पता है तो दुनिया जानती है कि राम श्याम मोहन अगर निकालना हो तो सर आपने सिखाया था कि तीन एकम तीन ये आ गया, लास्ट वाला को गुणा करोगे तो पांच दो दस ये आ गया, और रही बात बीच वाले की तो तिरछा गुणा करने पर बीच आता है, मतलब तीन दो छह। राम की सैलरी अगर तीन होगी तो श्याम की छह होगी, मोहन की दस होगी, मतलब राम को तीन हिस्से मिलते हैं, श्याम को उससे डबल मिलता है और मोहन को दस हिस्से मिलते हैं। अब ये देखो क्या कह रहा है, यदि तीनों की कुल आय अड़तीस हजार है, जरा यहां देखो कुल आय कितनी आ रही है सर, यहां कुल आय आ रही उन्नीस, उन्नीस, बस उन्नीस का वैल्यू वो कितना दे रहा है? अड़तीस हजार। तो पता चल गया सर, पता चल गया कि इस उन्नीस का वैल्यू ही अड़तीस हजार रुपया दिया हुआ है। सर उन्नीस का वैल्यू है अड़तीस हजार, उन्नीस का वैल्यू कितना है? अड़तीस हजार। पता चल गया, कुछ पता चल गया, कुछ पता करना है, पता जो चल गया है वो हमने लिख लिया है, पता जो करना है उसका हमें गुणा करना है। क्या पता करना है? राम की आय मोहन की आय से कितना कम है? राम की आय मोहन की आय से कितना कम है सर? सात कम है, सात ही तो पता करना है। तो उन्नीस दो अड़तीस, दो हजार सात चौदह हजार रुपए, जो सैलरी उसकी कम है वो चौदह हजार रुपए कम है। एरो नीचे का मतलब कम, ठीक है, ऑप्शन डी। क्या आपको चीजें समझ आई? आ गई होगी, आनी ही पड़ेगी, चाहोगे तब भी ना भूल पाओगे। चीजें शुरू से देखोगे तो सीधा सीधा लेक्चर टू पे आ जाओगे तो चाहोगे तब भी याद ना रख पाओगे, पर अगर आपने लेक्चर वन भी देखा है, लेक्चर टू भी देखा है तो चाहोगे तब भी ना भूल पाओगे। चलो आगे बढ़ते हैं भाई बहनों भी। चलो तो यदि राम और श्याम की आयु का अनुपात क्या है सर? फिर से वही कहानी, एक था राम एक था श्याम, अनुपात था एक अनुपात दुई, एक था श्याम एक था मोहन, अनुपात था तीन अनुपात था पांच। और इसमें तो अपन ठहरे माहिर बेटा, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही कहानी को किया है। तीन एकम तीन, पांच दुआ दस, बीच वाला निकालना तो तिरछा, तीन दुआ छह।
क्या चीजें क्लियर है, हाँ या ना? ठीक है, अब आप देखो क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है यदि श्याम के अट्ठारह हजार है। बोलो श्याम यहाँ कहाँ है, श्याम कहाँ रहा सर? ये रहा श्याम, और ये वो दे रहा है अट्ठारह हजार। क्या बात समझ आई बात सर? पता चल गया, पता चल गया। ठीक है, क्या पता चल गया कि छह का वैल्यू अट्ठारह हजार है। पता चल गया कौन सा नशा करता है। इधर देखो भाई, छह का वैल्यू अट्ठारह हजार है। अब पता क्या करना है? कुछ पता चल गया, कुछ पता करना है। जो पता चल गया वो हमने लिख लिया है, जो पता करना है उसका हम करते हैं मल्टीप्लाई। क्या पता करना है सर? पता करना है राम की आय मोहन की आय से कितना कम है। राम की आय मोहन की आय से सात कम है। बोलो सात पता करना है, यही आपका आंसर। छह अट्ठारह, तीन साता इक्कीस हजार, इक्कीस हजार रुपया, ठीक है, इक्कीस हजार रुपया, ऑप्शन डी। बोलो डी, बोलो डी। ठीक है, ठीक है सर, चलो आगे बढ़े सर, आगे बढ़े, नोट करो सर, हो गया। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर। बोलो बोलो बोलो, गोपी टेल टेल। पांच हजार रुपए को एबीसी में बांटना है, बट कहानी बदल गई सर। ए का हिस्सा बी व सी के कुल हिस्से का एक बटे चार है। बोल रहा ए का हिस्सा बी और सी के कुल हिस्से का का मतलब मल्टीप्लाई एक बटा चार है। क्या भैया हम इस मल्टीप्लाई वाली चीज को अपॉन में ला सकते हैं? तो क्या मैं इसको ए अपॉन में बी प्लस सी एक बटा चार लिख सकता हूँ? बोलो हाँ या ना। जरा घूर घूर के देख लो क्या मैंने सही लिखा है, क्या मैंने सही लिखा है। ऊपर जो लिखा है वो उसने दिया था, बट मैं उसको ऐसे समझ सकता हूँ कि नहीं समझ सकता हूँ। जो चीज मल्टीप्लाई में वो उधर डिवाइड में जाएगी कि नहीं जाएगी, जाएगी कि नहीं जाएगी ये बताओ। जाएगी सर, और जाएगी तो देखो ना। अब दूसरी बात देखो, उसने बोला बी का जो हिस्सा है, उसने कहा जो बी का हिस्सा है वो किसका, वो किसका, सी और ए के हिस्से का तीन बटे सात है, सी प्लस ए बराबर तीन बटे सात। अब आप मुझे बताओ क्या ये सवाल हमने क्लास वन में नहीं किए थे? क्या क्लास वन हमने जब पढ़ा था तो ये सवाल नहीं किए थे? क्या आप ए अनुपात बी अनुपात सी नहीं बता सकते? क्या आप ए अनुपात बी अनुपात सी नहीं बता सकते? अगर नहीं बता सकते तो क्लास वन पे जाओ, उसको देखो, फिर यहाँ वापस आओ, ठीक है। चलो बढ़े आगे। तो इनको जोड़ने पर, इनको जोड़ने पर सर आ रहा है कितना, इन दोनों को जोड़ने पर आ रहा है A plus B plus C कितना आएगा, पांच आएगा, ठीक है। A plus B plus C कितना आ रहा है, पांच। A plus B plus C जो आपका आ रहा है वो कितना आ रहा है, पांच आ रहा है। A plus B plus C कितना आ रहा है सर, पांच।
और यहाँ पर a plus B plus C कितना आ रहा है? सात और तीन दस। क्या a plus B plus C का वैल्यू अलग अलग हो सकता है? सर नहीं होना चाहिए। A plus B plus C चाहे ऊपर से जोड़ो चाहे नीचे से जोड़ो, आंसर दस ही आना चाहिए। तो यहाँ पर पांच आ रहा है, यहाँ पर दस। इसका मतलब सीधा सा ये हुआ कि सर यहाँ पर कुछ भी करके दुई का गुणा कर दो तो ये भी दस हो जाएगा, ये भी दस। उस पांच में दो का गुणा करने का क्या मतलब हुआ? पांच में दो का गुणा करने का मतलब हुआ कि दो का गुणा यहाँ भी होगा और दो का यहाँ भी होगा। इसका मतलब ए का वैल्यू कितना हो गया? दो। ए का वैल्यू हो गया दो, ठीक है। बी का वैल्यू कितना हो गया सर? तीन। बी का वैल्यू हो गया तीन। A plus B plus C तीनों मिला के दस है, A plus B plus C तीनों मिला के दस है, तो इसका मतलब पांच ही हो गए, तो बचा हुआ कौन सा होगा? सी। सी भी हो जाएगा पांच। दोनों पांच हो गए तो तीसरा पांच होगा तभी दस हो पाएगा। अब कहानी हो गई खत्म। ये सवाल हमने पहले किए हैं, ये हमारा एक सवाल है जो हमने पहले कर लिया है, तो यहाँ पर दिक्कत आपको आनी नहीं चाहिए सर। अब देखो पूछा क्या, सी का हिस्सा, सी का हिस्सा पांच है, जो हमें पता है उसमें गुणा कर दो, जो पता करना है उसका क्या पता चल गया है, कुल हिस्सा है पांच हजार, ये कुल कितना आ रहा है दस, पर वैल्यू कितनी इसकी पांच हजार, दस का वैल्यू पांच हजार के बराबर है, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, जीरो से जीरो काट दिया, पांच सौ गुणा पच्चीस सौ, बोलो हाँ या ना। तो सी का जो वैल्यू होगा वो होगा पच्चीस सौ, ऑप्शन बी, पच्चीस सौ ऑप्शन बी, बरोबर है सर। किसी को डाउट, किसी को डाउट सर? डाउट नहीं है, नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, और है तो पहली class पे जाओ सर, कितना बोले, ठीक है। लो अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पाँच सौ पचपन रुपए को ए बी सी में एक बटा चार, एक बटा पाँच, एक बटा छह के अनुपात में बांटना था, बांटना था, गलती से कुछ और बांट दिया। तो यहाँ पर दो चीजें हैं, एक तो आपका सही तरीका है बांटने का और दूसरा तरीका जो है वो गलत है। तो सही तरीके से बांटना था वहां तो कोई दिक्कत है नहीं, पर हमने बांट दिया गलत तरीके से। तो दोनों चीजें अपन समझते हैं। पैसा बांटना था ए बी और सी में, ए अनुपात बी अनुपात सी, सही तरीके से, और ये आपका गलत तरीके से। दोनों तरीके आपको आते हैं, आपको पैसे को बांटना आता है, एक बार ऐसे बांट दो, एक बार ऐसे बांट दो, ठीक है। अब वो हमसे जो पूछेगा वो बता दो। सही तरीका क्या था, एक बटे चार में बांटना था, एक बटे पांच में बांटना था और एक बटे छह में बांटना था, पर गलती से बांट कैसे दिया, चार अनुपात पांच अनुपात छह में। ऐसे भी पैसे, अच्छा टोटल पैसा कितना है, टोटल पैसा है पांच सौ पचपन रुपया। टोटल पैसा जो हमारे पास है वो है पांच सौ पचपन रुपया।
तो इस पैसे को एक बार ऐसे बांटो, इस पैसे को एक बार ऐसे बांटो और पता करो कि सी के पास क्या फर्क आया, सी के पास कितना फर्क आया, है ना। तो इधर वाले को पहले अपन करेंगे सरल, तो गुणा करेंगे एलसीएम से। एलसीएम कितना आएगा? साठ। चार से साठ कटेगा बारह बार, पाँच से कटेगा ये, ना ना ना, ये पंद्रह बार कटेगा, ये बारह बार और ये दस बार। बोलो दस बार, दस रुपए के तुरतुरे, सही दिख रहा है ना सब। चलो तो इसका मतलब कि टोटल हमें पैसा कितना हो गया ये पंद्रह सत्ताईस, है ना। और इस सत्ताईस का मतलब क्या है सर? अरे सैंतीस हो रहा है सर, सैंतीस हो रहा है, ठीक है। इस सैंतीस का मतलब है पाँच सौ पचपन। पता चल गया कौन सा नशा करता है। अब क्या पता करना है वो देखो, ठीक है। सी को कितना हिस्सा मिलेगा यहाँ से? दस, ठीक है। सैंतीस से इसको काटो तो सैंतीस से सात अपना पंद्रह बार कटेगा सर, ये कितनी बार कटेगा? पंद्रह बार। पंद्रह धाम कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ। मतलब सी के पास डेढ़ सौ रुपए जाएगा। सी को डेढ़ सौ देना था, सही तरीका क्या था? सी के पास डेढ़ सौ रुपए जाना था, पर गलती से क्या हुआ वो भी पता कर लो। पाँच सौ पचपन गलती से क्या हुआ? छः चार दस और पाँच पंद्रह, इस पंद्रह का मतलब हो गया पाँच सौ पचपन। तो सी के पास कितना गया? छः हिस्से। पाँच से काटा तो ये तीन बार, पाँच से ये एक एक एक, तीन दो छः, ग्यारह दुआ बाईस, दो दो दो। सी को देना था डेढ़ सौ, गलती से दे दिया कितना? दो सौ बाईस रुपए। इसका मतलब बहत्तर रुपए वो हमसे ज्यादा ले गया गलती से, ठीक है। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा seventy two rupees, seventy two rupees. चलो फटाफट दो सवाल और करेंगे आज की class में, बीस हो जाएंगे अपने, फिर अपन बढ़ेंगे अगली class अगली बार, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड class में फिर हम सीखेंगे आगे की चीजें। चलो इसको भी सर कर लो या आप ही करो, अब ये मैं नहीं करूंगा सर, सेम सवाल है, ये मैं नहीं करूंगा। इसका आंसर क्या आना चाहिए देख लो यार, करके देख लो, ठीक है। गलती से और सही तरीका, सही तरीका क्या है और गलती से हमने क्या कर दिया है, ठीक है। मरेगा रही है, सही तरीका क्या है और गलती से हमने क्या कर दिया है वो देखो। टोटल पैसा हमारे पास ग्यारह हजार पाँच सौ, इसको बांटना है। तो बांटना था किस अनुपात में? एक बटा दो, दो बटा एक बटा तीन, और एक बटे चार में, पर गलती से बांट दिया दो अनुपात तीन अनुपात चार में, ठीक है। तुच्छ प्राणी को मैंने कहा कि इस रेशो में सैलरी बांटनी है, बांट उसने ऐसे दी, अब ऐसे कर दिया तो गलत तो होगा ना काम, ठीक है। तो सबसे पहले इसको सरल करो, किसका मल्टीप्लाई करेंगे सर, दो तीन चार का एलसीएम आएगा बारह, दो से कटेगा छः, इसको छः हिस्से देना था जबकि इसने दिया दो हिस्सा, है ना। इधर देखो चार हिस्से इसको देना था और तीन हिस्से इसको देना था, जबकि यहाँ पर दो तीन, है ना। ये टोटल कितने हिस्से हो गए, तेरह। इस तेरह का मतलब ही क्या होगा, एक सौ पंद्रह जीरो जीरो। पता चल गया। क्या पता करना है सी को कितने ज्यादा गए। अभी सी को कितने गए गए हैं, तीन हिस्से गए हैं। सी को कितने गए, तीन हिस्से। तेरह से काटोगे, है ना, तो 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 तेईस आ रहा है ना सर, तेरह कैसे आ गया, तेरह से तो कटेगा ही नहीं है। फिर यहाँ पर सात सौ होना था, ठीक है। कुछ डेटा मिसप्रिंट हुआ है इसमें, आप लोग देख लेना, क्योंकि सिंप्लीफाई उसने होना था पर हो नहीं रहा है। तेरह के पहाड़े में तो आएगा ही नहीं है, तीन पंजे पंद्रह पाँच बार में आना नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग क्या करना, इस डेटा को अलग कर लेना। फिलहाल के लिए सात लिख लेता हूँ, तो तेरह नामे एक सौ सत्रह हो जाएगा नौ सौ, ठीक है, और सत्ताईस सौ रुपये गए। सी को सत्ताईस सौ रुपये देना था, पर अपन ने गलती से क्या कर दिया, देखो चार और कितना है तीन, सात और दो नौ हिस्से, और यहाँ पर कितना है एक सौ सत्रह, टोटल एक सौ सत्रह कर लेना सर, ठीक है। सी को कितना गया चार, नौ से कटेगा तो नौ एकम नौ, बचा कितना दो, नौ ते सत्ताईस, तेरह सौ, तेरह चौक बावन सौ गए। सर इसमें डेटा मिस्टेक था, इस वजह से कुछ आंसर में वेरी करेगा। सत्ताईस सौ देना था, दे दिए बावन सौ, कितना ज़्यादा दिया पता कर लो, तीन सौ और बाईस सौ, पच्चीस सौ रुपये, ठीक है, सही हो गया सर। पच्चीस सौ रुपये अपने ज़्यादा गए, कितने गए, पच्चीस सौ रुपये अपने ज़्यादा गए। सी, सी आपका सही आंसर, पच्चीस सौ रुपये आपके ज़्यादा गए। यहाँ पर सात लिख लेना सर, वन वन सेवन, ठीक है, वन वन सेवन। लास्ट देखो बेटा जरा, लास्ट, चलो ये पैसा है हमारे पास अट्ठावन सौ रुपये, इसको हमें बांटना है। किसमें बांटना है, इसको बांटना है दो पुरुष तीन महिला और चार लड़कों में, ठीक है। यहाँ पर दो पुरुष तीन महिला और चार लड़कों में बांटना है, जबकि जबकि एक पुरुष एक महिला और एक लड़के का, पुरुष एक पुरुष एक महिला और एक लड़के का जो अनुपात है वो कितना है, नौ आठ चार है, नौ आठ और चार। सोचो अगर एक पुरुष को, अगर बेटा एक पुरुष को नौ हिस्से मिलते हैं तो यहाँ पर कितने पुरुष हैं, दो, तो दो पुरुषों को कितने हिस्से मिलेंगे, अट्ठारह।
अगर एक महिला को हम आठ हिस्से देते हैं तो तीन महिलाओं को कितने देंगे? वहां पर देखो तीन महिलाएं लिखी है, आठ दिया चौबीस हिस्से। अगर हम एक लड़के को चार हिस्से देने हैं तो चार लड़कों को कितने हिस्से जाएंगे? चार चौक सोलह, तो टोटल कितना हो गया? चालीस अट्ठावन। और अट्ठावन हिस्सों का मतलब अट्ठावन सौ है। सर पता चल गया, अट्ठावन हिस्सों का मतलब अट्ठावन सौ है। तो पता क्या करना है? पता करना है एक महिला का हिस्सा क्या होगा। महिला बोलो तो ये ये तीन महिलाओं का हिस्सा है, हमें एक का पता करना है, मतलब आठ पता करना है। एक महिला का हिस्सा हो जाएगा सर आठ सौ रुपए, ऑप्शन ए बरोबर है सर। क्या चीजें क्लियर हुई? सवाल अच्छे थे, बढ़िया थे। चलो अगला सवाल ये रहा, और ये मैं नहीं करूंगा, ये आप खुद से करेंगे। हो सकता है प्रिंटिंग मिस्टेक हो तो टेंशन ना लो, आप कॉन्सेप्ट सही करें, आंसर आपका सही आ रहा हो, मैच हो रहा हो, नहीं हो रहा हो, क्या आपने सही किया है ये आप देखें। चलिए तो ठीक है बेटा, मिलते हैं अपनी अगली class में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, thank you.